बस्तों सब्सक्राइब करें गोडोफ्य विलोक्स चैनल को और बेल आइकन को दवाईए लेटर सब्देट अब से पहले भाने के लिए अगर आपने विल्ट चैनल अभी तक सब्सक्राइब करें और शेयर करें आज मैं पैक करूँ हूँ आपनी राइनॉक्स की नई जैकेट जिसका मोडल नमबर है स्ट्रोम इवो एल्टू एल्टू मिन्स इसमें लेवल 2 के पोड़क्टर है जिसको आर्मर भी कहते हैं इसमें क अब आपको उतार के दिखाऊंगा और यह इसके टाइटेनियम की और शील्ड लगी है यहां पर और इसे यहां जो एक तो अंदर प्रट्र भी है और यहां शील्ड भी है तो बात करते हैं बाकी पीचर्स की एक इसके साथ बुकले हैं जिसके सब लिखा है कि क्या है इसके कुछ इन्फोमेशन इसके फर्स्ट लेयर वेंटिलेड़ेड़ जो की यह है नैट वाली इसके नीचे है वोटर प्रूब उसके नीचे है वार्म पर यह लाइनोस का मिलता है यह 3M का वी रिफ्लेक्टर टाइप है और यह कंपनी का ना और एमर पी जो है इस जैकिट की है 9450 जो कि आप और नहीं ले सकते हैं मैं इसके लिंक क्लिप से इसके में देख रहे हैं जैसे कि आप इसमें देख रहे हैं आम लाइनी है जो माइनस केंपरेचर में काम आएगी अगर बहुत जादा ठंड हो तो हम इसे डाल सकते हैं उसके बाद यह लाइनिंग है जो की है waterproof लाइनिंग उसके बाद यह लाइनिंग है यह है ventilated जो हम summer में यूज़ कर सकते हैं और इसकी एक pocket यहाँ है यह pocket water resistant है waterproof नहीं है अगर बहुत जादा बारिश आरी हो तो इसमें पानी आ सकता है इसकी जो यूवली pocket है इस side पे जो आप देद रहे हैं यह pocket जो है इसकी 100% water proof है यहाँ पे और जो यह है इसका यह extra यह pocket है इस side नहीं है और इसके side भी है लेकिन जो यह है यह भी water resistant है यह भी water resistant है जो यह है यह सिरो waterproof और जो यह लाइनिंग है इसकी यह आप फोटो में देख लेना कि कैसी है इसकी यह 3M की और यह भी इसका जो यह है यह सब रात को reflect करता है इसके यहाँ पे जो यह chain लगी है यहाँ से यह open कर सकते हैं इसे जिससे इसकी यह layers उतर जाती है यह first वाली है इसके साथ second वाली लगी है यहाँ पे यह दोनों layers आप जा सकते हैं अगर आपको summer में दालनी है या आपको बारिश वाले मौसम में दालनी है तो आप सिरफ यह दालो या बारिश ने है तो ठंड में दालनी है तो सिरफ यह दालो अगर कोई भी नहीं दालनी तो सिरफ यह दालो और यह जो इसमें जिप लगी है यह जो राइडिंग पैंट होती है, उसके साथ किनेक्ट टिरने के लिए होता है, और यह है इसका बैट का आर्मूर, यह मैं भी आपको खोल के लिखाता हूँ, तो यह है इसका आर्मूर, यह देहरे वाप कितना मोटा है यह, तो यह है इसके वैक्रो टेप के, यह इसलिए है, अगर किसी का हाथ थोड़ा सा चोटा या बड़ा होता है, तो इसको अजेस्ट करके, यहाँ भी इसको टाइड कर दो, तो यह पुडेक्टर अपनी जगह पे आजाता है, फुरी अलबो पे, इस सेट भी और इस सेट भी और टाइड भी हो जाता है, और यह है, इसमें नॉक्स के आर्मूर लगें, जैसे आप यहाँ पढ़ रहे हैं, नॉक्स के आर्मूर, वोडर पूफ है, इन बीद्रेवर मेडिरियल, कमपनी सेटिपाइट, और यहाँ पे यह टाइड करने के लिए है, इधर और इधर, और इसका बैग दिखाते हैं, तो बैग में यह इसका शाइन करता है, पूरा रा यह लाइन करती है, और यह जो इस तरफ एक अलग पूडेक्टर है, जो मैं आपको आगे से दिखा रहा हैं, यह और यह अलग है, और यह भी रात को रिफलेक्ट करती है, तो बाकी आप अब फोटो में देखो, कि कैसे हैं इसके रात को 3M के जो रिफलेक्टर्स हैं, तो आ झाल झाल